आप सभी लोगों का नमस्कार, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। आज की वीडियो में मैं आपको Faber, Hindware, Elica और Glen brands में कुछ बेहतरीन cooktops दिखाऊंगा 10 से पंद्रह हज़ार की रेंज में, और कुछ दूसरे ऑप्शंस भी मैं आपको सजेस्ट कर दूंगा। India में cooktop और हॉब का एक क्लियर डिफ्रेंशिएशन होता है। cooktop हम उसे कहते हैं जिसे हम किचन काउंटर टॉप के ऊपर कहीं पर भी रख के इस्तेमाल में ले सकते हैं, और कुछ cooktops को आप इनबिल्ट भी लगा सकते हैं। और हॉब हम उसे कहते हैं जब हम किचन काउंटर टॉप के ऊपर एक कटआउट कर कर उसे इनबिल्ट लगाते हैं। तो cooktops को खरीदने से पहले आपको कुछ फैक्टर्स का ध्यान रखना चाहिए, वो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पर बताना चाहूँगा। तो अगर हम फेस प्लेट और बेस के मटेरियल की बात करें तो वहाँ पर वो टफ एंड ग्लास या फिर स्टेनलेस स्टील का बना हुआ हो सकता है। दूसरा है बॉडी का मटेरियल और उसकी थिकनेस। तो बॉडी का मटेरियल अक्सर स्टेनलेस स्टील का होता है और उसकी थिकनेस जितनी कम होगी, जितना वो स्लिम होगा, उतना वो बेहतरीन रहेगा, वो देखने में उतना ही अच्छा आपको लगेगा। कंट्रोल नॉब्स की बात करें तो कंट्रोल नॉब्स बैकेलाइट के बने हो सकते हैं, एबीएस प्लास्टिक के, मेटालिक हो सकते हैं, इवन ग्लास में भी हो सकते हैं और कुछ रबराइज्ड हो सकते हैं। बर्नर की अगर हम बात करें तो बर्नर्स के बीच में आपका डिस्टेंस अच्छा होना चाहिए ताकि आप यूटेंसिल्स कोई भी रखें तो वहाँ पे वो टकराए ना, तो एक ठीक ठाक डिस्टेंस बर्नर्स के बीच में होना चाहिए। बर्नर फुल ब्रास के होने चाहिए, उसके आप पावर रेटिंग जरूर चेक कर लेना किसी भी cooktop को खरीदने से पहले। और नंबर ऑफ बर्नर्स भी आपको ध्यान रखना है अपने फैमिली के साइज के हिसाब से या अपनी कुकिंग हैबिट्स के हिसाब से। आपको ध्यान रखना है कि आपको 3 बर्नर का, 4 बर्नर का, 2 बर्नर का, कितने बर्नर्स के आपको cooktops खरीदने हैं। तो मैक्सिमम India में ज़्यादातर 5 बर्नर्स के साथ cooktops आते हैं। उसके बाद हम नेक्स्ट बात कर लेते हैं उसके इनलेट के नोजल की। तो इनलेट का नोजल जो cooktops में होता है वो ऊपर की तरफ होता है, वो आप चेक कर लेना, पूरा रोटेटिंग होना चाहिए ताकि आप उसमें पाइप का कनेक्शन जब करेंगे तो वो आसानी से वहां पर हो जाए। नेक्स्ट बात आती है पैन सपोर्ट्स की। तो पैन सपोर्ट जो है वो कास्ट आयरन का ज़्यादातर बना होता है और आप उसको एक बार हाथ में लेके देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि वो कितना हैवी है। तो हैवी होना ज़रूरी है ताकि आप यूटेंसिल्स कोई भी उसके ऊपर इस्तेमाल करोगे तो वो वहां पर गिरे ना, स्पिल्स आपके वहां पर कम से कम हो। रिप ट्रे जो बेस है एक तरीके से बर्नर का, वहां पर वो स्टेनलेस स्टील का बना होता है। उसके ऊपर एक और प्लेट हो सकती है स्टेनलेस स्टील की, सेकेंड प्लेट हो सकती है, वो इसलिए होती है ताकि आप उसको आसानी से हटाकर अलग से साफ कर सकें। और लास्टली आपको ध्यान रखना है इग्निशन का टाइप। तो cooktop के अंदर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। हॉब के अंदर तो ज्यादातर आपको ऑटोमेटिक इग्निशन ही मिलेगा, cooktop के अंदर आपको दोनों ऑप्शंस मिल जाते हैं, मैनुअल भी और ऑटोमेटिक भी। तो वो आपको देखना है अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। और लास्ट चीज है वारंटी। तो वारंटी ज्यादातर cooktops में जो टफ एंड ग्लास है उसके ऊपर 5 साल आती है, बर्नर के ऊपर 1 साल या 2 साल की वारंटी कंपनी ज्यादातर ऑफर करती है। तो ये सारे फैक्टर्स आपको कंसिडर करने होते हैं cooktop को खरीदने से पहले। सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं Hindware कॉरल 76 सेंटीमीटर में जो 3 बर्नर के साथ आता है। तो साइज के हिसाब से इसके अंदर सिर्फ 3 बर्नर है, तो आप देख सकते हैं गैपिंग जो है बर्नर्स के बीच में काफी अच्छी है, तो बड़े यूटेंसिल्स के अंदर भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर होने वाली नहीं है। कंट्रोल नॉब्स यहाँ पर मेटेलिक दे रखे हैं, साथ ही उसके ऊपर क्रोम की बहुत ही अच्छी फिनिशिंग है, तो देखने में बहुत ही सुंदर लग रहे हैं। ये पूरा कंप्लीट ब्लैक कलर में भी आप ले सकते हैं या फिर ब्लैक एंड ग्रे कलर में भी ले सकते हैं। यहाँ पे कास्ट आयरन के आपको पैन सपोर्ट्स दे रखे हैं जो कि काफ़ी हैवी ड्यूटी हैं और यहाँ पर जो ब्रास का बर्नर दे रखा है तो यहाँ पर जो भी यूटेंसिल्स आप इस पैन सपोर्ट के ऊपर रखोगे तो वो बहुत ही अच्छे से स्टेबल वहाँ पे रहेगा। जेट्स जो ओपनिंग साइज brass burner के ऊपर वो भी काफ़ी अच्छी दे रखी है, तो इवनली जो है फ्लेम डिस्ट्रीब्यूट होगी। और नीचे ड्रिप ट्रे आपको स्टेनलेस स्टील की मिल रही है, थोड़े ग्लॉसी फिनिश के अंदर, जो कि आसानी से साफ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डुअल ड्रिप ट्रे नहीं मिल रही है। सारे फीचर्स जो हैं Hindware coral 76 centimetre 3 brass burner cooktop के यहाँ पर मैंने सारे मेंशन कर दिए हैं। पावर कितनी है बर्नर्स की वगैरह, वारंटी वगैरह सारी चीज़ें यहाँ मेंशन कर दी है। आप एक बार वीडियो को पॉज कर कर ज़रूर इसे देख लीजिएगा। नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको Glen की 1047 USMI 70 centimetre की 4 burner cooktop यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पे आपको चार बर्नर मिल रहे हैं, एक बर्नर का साइज काफ़ी बड़ा है तो तीन किलोवाट का एक पावर का आपको बर्नर मिल रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नॉब्स हैं वो प्लास्टिक के दे रखे हैं, तो मुझे इतने पसंद नहीं आए इसके नॉब्स। बट यहाँ पर अगर आप बॉडी देखेंगे तो स्टेनलेस स्टील की वो बनी हुई है और उसके ऊपर पूरे पे इनेमल की कोटिंग कर कर बहुत ही सुंदर ये ओवरऑल दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे बहुत ही स्लिम है ये। यहाँ पर अगर आप इसके पैन सपोर्ट्स देखेंगे तो ये भी कास्ट आयरन में दे रखे हैं और ज़्यादा हैवी नहीं है, मीडियम हैवी आपको पैन सपोर्ट्स मिल रहे हैं और एक मीडियम हैवी ही आपको यहाँ पे ब्रास का बर्नर यहाँ पर मिल रहा है। तो यहाँ पे चार बर्नर आपको मिल जाएंगे उसी price range में, तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी है। और नीचे ड्रिप ट्रे वही स्टेनलेस स्टील की यहाँ पर आपको मिल रही है, तो इसे भी आप auto ignition या मैनुअल इग्निशन में खरीद सकते हैं। और पीछे की तरफ जो इनलेट का वॉल्व है, जो मैं कह रहा था कि 360 डिग्री रिवॉल्व होना चाहिए, तो वो चीज़ यहाँ पर आपको मिल रही है। चार बर्नर जो है वो 3 किलो वाट, 2.4 किलो वाट, 2 किलो वाट और लास्ट वाला भी 2 किलो वाट के पावर के अंदर बर्नर मिल रहा है। तो बर्नर की जो कैपेसिटी है वो यहाँ पे बहुत ही अच्छी मिल रही है, इसलिए मैंने यहाँ पर लिस्ट में इसे इंक्लूड करा है। साथ ही वारंटी भी काफ़ी अच्छी मिल रही है। अब नेक्स्ट मॉडल आता है Hindware का आर्सेनियो 64 सेंटीमीटर के अंदर। अब ये थोड़ा सा छोटा साइज के अंदर है। अगर आपने चिमनी मान लीजिए 60 सेंटीमीटर की लगा रखी है तो ये मॉडल आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। यहाँ पर जो पैन सपोर्ट का डिज़ाइन है काफ़ी अच्छा है, ज़्यादा डिस्टेंसिंग नहीं है, आप देख सकते हैं बर्नर्स के बीच में। पर नॉब्स जो है इसके रबराइज टाइप के हैं जो बहुत ही ईजी टू यूज़ मुझे लगे और स्लिम है काफ़ी। जो अभी हमने पीछे Glen का मॉडल देखा तो उतना ही स्लिम यहाँ पर आपको बॉडी मिल रही है और अच्छे से इनेमल की कोटिंग कर रखी है बॉडी के ऊपर, स्टेनलेस स्टील की बॉडी है। यहाँ पर आप देखिए इस खास तौर पे इसके पैन सपोर्ट का डिज़ाइन काफ़ी अलग है, तो इसके ऊपर यूटेंसिल्स कोई भी रखे जाएंगे तो काफ़ी अच्छे से वो स्टेबल वहाँ पे रहेंगे। मीडियम हैवी आपको ब्रास के ही बर्नर्स मिल रहे हैं। इन सभी ज़्यादातर जो भी cooktops आते हैं ना सिमिलर टाइप के इसके अंदर ब्रास के बर्नर्स होते हैं और उसके बाद जेट्स जो ओपनिंग्स होती हैं वो भी सिमिलर टाइप की ही होती है, कुछ बिल्ड क्वालिटी का थोड़ा ऊपर नीचे होता है ब्रांड के हिसाब से। यहाँ पे बर्नर की कैपेसिटी देखना बहुत ही ज़रूरी है, तो 2.9 किलोवाट, 2.4 किलोवाट, 1.7 और 1.7 किलोवाट ये रेटिंग के आपको यहाँ पर बर्नर्स मिल रहे हैं। तो ये चीज़ आप ज़रूर देखना और वारंटी पीरियड भी नोटिस ज़रूर कर लेना कोई भी cooktop खरीदने से पहले।
नेक्स्ट और लास्ट हम लोग जो देख रहे हैं ये मेरा पर्सनल फेवरेट और मेरे ख्याल काफ़ी सारे लोगों को ये वाला मॉडल पसंद आएगा Elica ब्रांड के अंदर। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि चार बर्नर दे रखे हैं, चारों के बीच में अच्छी खासी स्पेसिंग दे रखी है। पैन सपोर्ट का डिज़ाइन काफ़ी डिफरेंट है। कंट्रोल नॉब्स यहाँ पर आपको एबीएस प्लास्टिक में दे रखे हैं और ऊपर से रबराइज्ड है, तो यूज़ करने में बहुत ही आसान है। ये जो cooktop है ये आपको मैनुअल इग्निशन के साथ ही मिलेगी यहाँ पर। अब सबसे पहले अगर हम इसके कास्ट आयरन और उसके ऊपर बहुत ही सुंदर ग्रे कलर की इनेमल की कोटिंग कर रखी है, काफ़ी हैवी ड्यूटी आपको यहाँ पर पैन सपोर्ट मिल रहा है। तो ये मॉडल के अंदर ना मेरे ख्याल से लगभग सभी फीचर हैं, इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो होने चाहिए cooktop के अंदर, इसलिए मैंने आपको ये वाला मॉडल सबसे ज़्यादा रिकमेंड करूंगा कि अगर आप बाय करना चाहते हैं दस से पंद्रह हज़ार की रेंज में तो ये Elica के इस मॉडल के साथ आप जा सकते हैं। और ड्रिप ट्रे के साथ आपको ये डुअल प्लेट भी मिल रही है स्टेनलेस स्टील की, तो यहाँ पर अगर कोई स्पिल्स होते हैं तो आप इसे अलग से हटाकर भी साफ कर सकते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। बर्नर की आप रेटिंग देख सकते हैं, बर्नर भी काफ़ी पावरफुल आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, ये बहुत ही अच्छी बात है। दो बर्नर आपको तीन किलोवाट के मिल रहे हैं और दो साल की आपको प्रोडक्ट पे वारंटी, ग्लास और बर्नर पे आपको पाँच साल की वारंटी मिल रही है। कुछ दूसरे ऑप्शंस जो आप इसी दस से पंद्रह हज़ार की रेंज में खरीद सकते हैं वो यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। इन सभी के बाय लिंक्स जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप चेकआउट कर लेना, उसे आप ऑनलाइन बाय भी कर सकते हो। और कोई भी डाउट आपका आ रहा है cooktops को लेकर तो आप मुझसे कॉमेंट्स में ज़रूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय एंड टेक केयर।